स्वागत है आप सभी का नमारी यूट्यूब चैनल में आज हम बात करेंगे कॉंश्यूपेशन यानि की कब्ज कब्ज पाचन तंतर की उस स्थितियों कहते हैं जिसमें कोई व्यक्ति का मल बहुत अधिक कड़ा हो जाता है तथा मल त्याग में कटनाई होती है कब्ज के लक्षन कब्ज से पीडित लोगों की जीव सफेद या मेटमेली हो जाती है और मुह का स्वाद भी खराब हो जाता है साथ ही मुह से बदवो भी आने लगती है कब्ज के रोगियों को भूखनी लगती है साथ ही उल्टी की स्थिति बनी होई रहती है बातरूम जाने के बाद भी अधूरे मलत्याग करने की भावना पेट में सूजन या पेट दर्द आदी भी कब्ज के लक्षनों में आते हैं उपाए सुबह उठने के बाद पानी में निम्बू का रस और काला नमक मिला कर पिए इसे पेट अच्छी तरह साफ होगा और कब्ज की समस्या नही होगी कब्ज के लिए सहत बहुत फाते मंद है रात को सोने से पहले एक चमस सहत एक गिलास पानी में डाल कर पीए इससे इसकी नियमी सेवन करने से कब्ज की समस्या दूर हो जाएगी इसबगूल इसबगूल की भूसी कब्ज के लिए रामबान इलाज है आप इस कपर जाएगी कब्ज से बचने के लिए नियामी तुरुप से वेयाम करें और योग भी बहत पाइदे मन्द होता है इसकी अलावा कब्ज की परसानी अधिक होने पर आप डॉक्टर के सला वबस्त लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो राइक और सब्सक्राब कर दें